Hello Class Second, कैसे हैं आप सभी? अच्छे हैं? देखे, आज हम आपकी Composite Mathematics में आपका New Chapter स्टार्ट करेंगे Chapter 14, Measurement of Capacity देखे, अब तक हमने Measurements में 2 chapters पढ़े Measurement of Length, Measurement of Weight और आज हम पढ़ेंगे Measurement of Capacity देखो बेटा, अब जैसे तीनों ही चीज़े Measurement के लिए होती है Capacity, Weight and Length तीनों ही चीज़ें सब के लिए Use नहीं की जा सकती सबकी Units अलग-अलग होती है सभी के साथ अलग-अलग चीज़े Measure होती है तो जैसे अब हमने Potato लिया Potato जानते हो ना, आलू तो देखो आलू को हम किस में Measure करेंगे? हम उसको Measure करेंगे Measurement of Weight में क्या हम उसको Measurement of Length में Measure कर सकते हैं? नहीं कर सकते ना, क्योंकि उसमें तो हम उसकी Length क्या है? वो चीज़ बताते हैं वो जो हम Inchi tape से है ना? या Scale के Thru, हम उन चीज़ों को Measurement करते हैं तो पटेटो जो है उसकी कोई फिक शेप तो होती नहीं है वो बड़ा भी होता है छोटा भी होता है गोल भी होता है तो उसको हम मेजर करते हैं मेजरमेंट अफ वेट में तो सारी ही चीजों की जो मेजरमेंट करना होता है सारी चीजों का उन सबकी यूनिट जो है वो अलग- आपकी notebook है, कोई cloth है, है ना, कोई table है, और कुछ चीज़े ऐसी होती है, जिनको measurement हम वेट में करते हैं, sugar है, जैसा कि आपको potatoes, rice, दाल, इन सब की length नहीं ली जा सकती, तो उन्हें हम करते हैं, measurement of weight में, अब देखें, measurement of capacity, measurement of capacity में, यानि कि हम इसमें क्या measurement करेंगे, इसमें होता हैं, just like milk, tea, medicine, जो bottle वाली, पीने वाली आती है, cup syrup type, वो सारी medicines जो होती है, तो इस तरह कि जो liquid form में हमारे जो things होते हैं, उन्हें हम किसमें object करते हैं, किसमें measure करते हैं, measurement of capacity में, तो देखें, substances like water, milk, oil, petrol, etc. are called like liquids, तो अब पताया न, आपको liquid form में ये सारी चीज़ें जो है, वो measure की जाती है, liquid form में जो होती है, वो सारी capacity में measure की जाती है, तो first activity देखते हैं, take a bucket and a glass, हमने एक bucket लिया and a glass लिया, fill the bucket with water, हमने इस bucket को water से fill कर दिया, now, pure the water from the bucket into the glass, till the glass is full, अब देखो हमने ये glass को भी water से fill कर दिया, but water is still left in the bucket, अब देखे, इसमें से हमने इसमें water fill किया, अब इसमें कहां तक पानी रह गया, clearly the bucket can hold more water than the glass, यानि की जो bucket से हमने water लिया, glass में, फिर भी हमारा जो bucket में जो water है, वो जादा है, glass से जादा है की नहीं है, है न, we say that the capacity of the bucket is more than the capacity of the glass, तो हम ये चीज़ बता सकते है कि bucket की जो capacity है, water लेने की, वो glass की capacity से जादा है, यानि की bucket में जादा water आ सकता है, और glass में कम water, ठीके, तो देखे, water आपका liquid form में होता है, क्या आप इसको tall सकते हो, यानि की measurement of weight में हम इसे कर सकते हैं, नहीं, क्या हम इसकी length ले सकते हैं, बिलकुल भी नहीं, तो कुछ चीज यानि कि जितनी भी liquid हैं, वो measurement of capacity में आती है, अब देखे, activity two है, यहाँ, take a milk feeding bottle and a cup, ठीक है, हमने क्या किया, bottle take a milk feeding, हमने एक bottle ली और एक cup लिया, ठीक है, fill each of them with milk, हमने दौनों को milk से fill कर दिया, which one can hold more milk, तो बताएं कौन सा वाला जादा, किसमें जादा milk आएगा, clearly the milk feeding bottle can hold more milk than the cup, we say that, तो आपको देखे, जो है आपका, यह जो bottle है, milk feeding जिससे बच्चे दूद पीते हैं, इसमें जादा milk आएगा, और इस cup में कम आएगा, तो हम क्या कह सकते हैं, we say that the capacity of milk feeding bottle is more than the capacity of the cup, यानि कि इस bottle की capacity इस वाले cup की, इस cup से जादा है, तो यह हो गई आपकी, देखे, due to activity आपको I hope समझ आ गया होगा, कि किस तरह से हम liquid form को measurement of capacity में measure करते हैं, तो देखे, the capacity of a container is the quantity of liquid it can hold, we measure the quantity of a liquid in liter and milliliter, तो जो चीजे देखो, जैसे हमने length में पढ़ा था, measurement of length में हमने क्या पढ़ा था, meter and kilometer, है न, चोटी चीजे हम meter में कर रहे थे, बड़ी चीजे हम kilometer में कर रहे थे, फिर हमने पढ़ा measurement of weight, जिसमें हम छोटी चीजे ग्राम में measure कर रहे थे, और जादा चीजे जो थी, उसको यानि की heavy weight जो था, उसको हम kilo gram में कर रहे थे, और measurement of capacity में क्या होता है, जो, बितलब कम liquid होता है, उसको हम milliliter में find out करेंगे, और जिसमें जादा होता है, उसे हम liter में measure करेंगे, ठीक है, तो अब देखते हैं, आगे, देखे, यहाँ पर कुछ, the vessel shown blow measure one liter of petrol और kerosene, दो को kerosene होता है, मिट्टी का तेल, ठीक है, पेट्रोल जिससे गारी चलती है, फ्यूल होता है, तो देखे, one liter के लिए हम इसका use करते हैं, इसके, यह पूरा one liter का है, यानि कि इसमें one liter petrol ले लीजिए या kerosene ले लीजिए, वो इसमें पूरा यहां तक दो काईगा, ठीक है, इसे हम वैसल बोलते हैं, ओल्धा लेजिए, वैसल वैंफिल्ड या पूरा लीजिए, तो हम इस वैसल का use करेंगे, अगर हमें two hundred ml चाहिए, यानि की milliliter, तो हम इसका use करेंगे, 100 milliliter के लिए इसका करेंगे तो यह सारी जो है वैसल है, यह का को मेजर करने के लिए होता है कम है तो यह उससे थोड़ा जादा उससे थोड़ा जादा और सबसे जादा इसमें हो जाएगा तब वेसल फॉर मेजरिंग मिल्क आर शोन विलो और जब हम ममा आपको देखा होगा ममा दूद लेने जाते हैं है ना तो आप किसी दिन ममा के साथ ममा आज ही जाना मैं तो यह कहते हूं ममा आज आप मिल्क लेने जा रहे हो तो आज आपके साथ मैं भी जाओंगा या मैं भी जाओंगी तो देखें जब जाओगे आप साथ में तो वहां पर जो दूद देने वाले होंगे वो कुछ इस तरह का वेसल जो है वो यूज कर रह करते हैं यहां कुछ examples दिए हुए है measuring capacity in liter and milliliters तो देखें we measure small quantities of liquid in milliliter जैसा कि मैं ने भी आपको बताया कम जो liquid होता है कम quantity में उसे हम milliliter में करते हैं और जो ज्यादा होता है उसे हम लीटर में करते हैं तो यहां कुछ examples लिके हुए है देखें है ना यहां पर यह देखें dose of medicine to be given as injection to a patient तो patient को जब हम को इभी injection देते हैं तो वो छोटा सा injection होता है उस injection में बहुत सारी दवातों आएगी नहीं तो उसमें कितना होग लाइक 1 ml 2 ml 5 ml 10 ml तो यह किसमें मेजर कर रहे हैं हम यह जो liquid की है यह liquid की small quantity है तो इसे हम milliliter में find out करते हैं देखें just like this यह क्या है यह क्या है यह सके भी वाटर लाइक है यह milk feeding bottle है यहां पर देखें कुछ examples दिये हैं जिसमें कुछ चीज़े लीटर में है कुछ चीज़े मिली लीटर में है तो यह आपको करना है करना क्या है आपको पहले तो सबसे पहले यह जितने भी वेजल्स हैं ड्रॉ करने हैं और हाँ सबको equal size में मत कर देना सबके size जो है दिये हुए है इन एक्जामपल्स को भी आपको अपनी notebook में अच्छे से लिखना है और उन्हें समझना है इन नेक्स्ट क्लास वी विल स्टार्ट exercise of this chapter तिल दन बाई बाई